वृक्षों को सदैव पूजनीय माना गया है। सीता जी भी लंका में अशोक वाटिका में रही। जैन तथा बौद्ध धर्म के अनुसार भी वृक्ष पूजनीय हैं। गौतम buddha ने बोधि वृक्ष के नीचे ही ज्ञान प्राप्त किया था। बेलपत्र शिवजी पर चढ़ाया जाता है। कमल भगवान विष्णु तथा ब्रह्मा का पुष्प है। माँ लक्ष्मी को कचनार के फूल अति प्रिय हैं। पीपल के वृक्ष पर यश का वास होता है। तुलसी को विष्णु पत्नी के रूप में माना जाता है। कदम वृक्ष का नाम कृष्ण से जुड़ा है तथा नीम के औषधीय गुणों से रोग मुक्ति मिलती है। नमस्कार, मैं हूँ पोयम Dalmia, spiritual healer और आपकी wellness कोच। स्वागत है आपका मेरे youtube चैनल पर। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे बात कर रही हूँ विभिन्न प्रकार के वृक्ष, पेड़ पौधे और उनसे होने वाले फायदे और नुकसान के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊंगी दो उपाय जो हो सकते हैं आपके लिए काफी फायदेमंद। अगर आपको घर खरीदने में प्रॉब्लम्स आ रहे हो बार-बार और आप विचार कर रहे हो घर खरीदने का लेकिन फिर कुछ इशू आ जाता हो, तो आपको बिल्कुल सिंपल उपाय करना है। आपको क्या करना है कि नीम का जो, नीम के जो स्टिक्स होते हैं, डंडी होती है उसकी, आपको उसका एक छोटा सा घर बनाना है। नीम की स्टिक से बने इस घर को अच्छे से आपको डेकोरेट करना है और फिर आप इसे किसी भी मंदिर में जाकर रख दीजिए या फिर आप वहां पर जाके रख दीजिए या डोनेट कर दीजिए मंदिर में। यह उपाय आपके ऑब्स्टेकल्स को रिमूव करेगा और नया घर खरीदने के रास्ते खुलने में आपकी मदद करेगा। दूसरा उपाय, हमेशा हमें कोशिश करनी चाहिए कि दरवाजे के पीछे, क्योंकि हमारी आदत होती है कपड़े टांगने की, तो ऐसा ना करें, क्योंकि अगर दरवाजे के पीछे ऑब्स्टेकल है, आप कपड़े टांग रहे हैं, तो इससे आपका जो करियर है ये उसको भी इफेक्ट कर सकता है। तो कोशिश करिए दरवाजे का पीछे का स्पेस आपका क्लियर रहे। तो चलिए अब बात करते हैं विभिन्न प्रकार के वृक्ष, पेड़ पौधे और उनसे होने वाले फायदे और नुकसान के बारे में। फल वाले वृक्ष हमेशा पूर्व यानी कि ईस्ट डायरेक्शन में लगाने चाहिए। दक्षिण यानी कि साउथ डायरेक्शन में दूध वाले वृक्ष लगाएं। वैसे इन वृक्षों को ना लगाएं तो ज्यादा अच्छा है। पश्चिम यानी कि वेस्ट डायरेक्शन में कमल का फूल, कमल लगाना बहुत शुभ माना जाता है। जो वृक्ष स्त्री के नाम से जाने जाते हैं, जैसे चंपा, चमेली, जूही आदि घर में बिल्कुल भी नहीं लगाने चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। टेढ़े मेढ़े या कुबड़ वाले, जैसे कहीं कहीं से आ, आ, फूले हुए जो वृक्ष होते हैं वो घर में नहीं लगाने चाहिए, अच्छा नहीं माना जाता है।
खजूर, केला, बेर, अमरूद, नींबू, मिर्च जिस भी घर में होते हैं वहां पर कलह या दरिद्रता का वास होता है, इसलिए इन पेड़ों को घर में लगाना हमेशा अवॉइड करना चाहिए। अगर घर के सामने मंदिर, मस्जिद, चर्च, दरगाह, शमशान या हॉस्पिटल हो तो घर के मुख्य द्वार को छोड़कर एक लाइन से पेड़ की कतार लगा लगा देने से भी यह दोष दूर हो जाता है। यह बीमारी तथा कुदृष्टि से भी बचाते हैं। घर के आंगन में आपका तुलसी का पौधा लगाना बहुत शुभ होता है, परंतु ईशान कोण में अगर आप तुलसी का पौधा लगाते हैं तो ये और भी अधिक शुभ हो जाता है। ईशान कोण में तुलसी का पौधा लगाने से इसके औषधीय गुण बढ़ जाते हैं। अगर आपके पास फार्म हाउस है तो उसे ईशान कोण में बड़े वृक्ष कभी भी नहीं लगाने चाहिए। यदि किसी वृक्ष की छाया आपके घर पर दोपहर के समय पड़ती है तो यह भी अशुभ है, तो आप पाकुआ मिरर का यूज कर सकते हैं, तो यह आपकी एक तरीके से रेमेडी हो जाएगी। बीमार या रोगी व्यक्ति द्वारा दिए गए पौधे कभी-कभी कोई हमें गिफ्ट कर देता है तो बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए। पीपल पश्चिम दिशा में तथा बड़ का वृक्ष उत्तर यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन में लगाना शुभ होता है। अशोक के वृक्ष उत्तर दिशा में लगाने से घर शोक रहित रहता है। बाउंड्री के बाहर अनार, नागकेसर, कटहल तथा नारियल के वृक्ष शुभ फलदायक होते हैं। जो रात्रि वृक्ष होते हैं वह कभी भी घर की चार दीवारी में नहीं लगाने चाहिए। पपीते का वृक्ष घर के भीतर नहीं लगाना चाहिए क्योंकि ये प्रॉब्लम्स ही करेगा। गणेश जी की पूजा तुलसी पत्र से तथा दुर्गा जी की पूजा दुर्बा से कभी भी ना करें। गणेश जी की पूजा में जामुन अवश्य चढ़ाएं, बहुत ही ऑस्पिशियस रहता है गणेश जी को जामुन चढ़ाना। शिव पूजन में बेलपत्र का अवश्य यूज आपको करना चाहिए। कमल का पुष्प भगवान विष्णु को चढ़ाने से समस्त पापों का नाश होता है। भगवान शंकर को शमी का पुष्प चढ़ाना बहुत शुभ रहता है और आप इसको अपने घर में भी लगाते हैं तो ये बहुत शुभ रहता है। भगवान विष्णु को तुलसी जो होती है वो अवश्य चढ़ानी चाहिए। तो ये था मेरा आज का टॉपिक और आपसे फिर मुलाकात होगी अगली बार एक नए टॉपिक के साथ। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। हमारे वीडियोस के लिए और नई नई अपडेट के लिए आप हमारे youtube चैनल को सब्सक्राइब करें, बाकी लोगों के साथ भी इसको शेयर करें जिससे कि बाकी लोगों को भी इसका फायदा हो सके। Thank you so much for watching. God bless you all.